नमस्कार, जय राम जी की। मैं Dalamchand Saini आज trptv में Meri Kahani सुनाने का मौका मिला है तो मैं उपस्थित हूँ। मैं एम कॉम करने के बाद सर्विस के बहाने बम्बई आया था। यहाँ पर मेरा कोई भी अपना नहीं था जो मेरे को आश्रय दे सके। मुझे एक छोटी सी फर्म में काम करने का मौका मिला। उसमें मैंने बहुत ही अच्छी मेहनत, यानी मेरा धंधा है उस हिसाब से मेहनत करके उस फर्म को आगे बढ़ाया। दिन दुना रात चौगुना उसमें मेहनत की और मालिक भी मेरे ऊपर इतना भरोसा करते थे कि सब काम यानी मैं संभालता था। और उस फर्म को मैंने इतना आगे बढ़ाया, इतना आगे बढ़ाया कि दिन दुना रात चौगुना, और बाज़ार में उस फर्म का इतनी बड़ी शाख यानी नाम हो गया था कि वो यानी इस हिसाब से जान, जानने, जाने लगी कि इसके कर्मचारी और मालिक लोग बहुत ही अच्छे हैं। और मैं जब मार्केट में खड़ा होता था तो मेरी पहचान भी इतनी अच्छी हो गई थी कि लोग मेरे को पूछते थे कि सैनी जी आप कहाँ हो, सैनी जी आप कहाँ हो, सैनी जी ये मेरा काम करना है। तो मैं बहुत ही अच्छे तरीके से उन लोगों का भी काम करता था और सेवा भावना की मेरे में बचपन से ही बहुत अच्छी लगन थी। मैं शुरू से ही आरएसएस का कार्यकर्ता रहा हूँ और बम्बई में आकर के मैंने आरएसएस का काम इतना बहुत ही बढ़िया तरीके से किया कि बम्बई में आज जो सबसे टॉप की शाखा जिसको बोला जाए मुंबई प्रभात शाखा, उसका मुख्य शिक्षक और कार्यवाहक की जवाबदारी बहुत ही अच्छी तरीके से निभाई है। तथा आज केशव सृष्टि बहुत बड़ा प्रकल्प बन गया, लेकिन जब हमारे ज़माने में था तो एक खेत के सिवाय और कुछ भी नहीं था। तो उस खेत में भी हमने बहुत अच्छी तरह से यानी काम करने का मौका मिला और उसको बहुत अच्छी तरह से आगे प्रोग्रेस किया। अ, मेरे को सेवा करने का बहुत ही अच्छा लगन और शौक़ थी और उससे मेरे को बहुत ही प्रसन्नता होती थी कि लोगों की सेवा होनी चाहिए। तो उस समय मैं मार्केट में जैसे ही खड़ा रहता था तो लोग पूछते थे, सैनी जी मेरे को एक कर्मचारी दो, मेरे को एक अच्छा आदमी दो। तो मैं उन सब लोगों को मतलब आदमी देता था और मैं ये सोचता था कि यदि ये आदमी मैंने इसको दिया तो ये एक परिवार कमाने खाने लायक बन जाएगा, खड़ा हो जाएगा, तो ये हमको मेरे को ज़िंदगी भर मतलब एक अच्छी आशीष और मेरे लिए अच्छा सोचता रहेगा। तो उस हिसाब से मैं वो काम करता रहा। इस फर्म में मैंने करीब करीब तीस से बत्तीस साल तक काम किया और उसके बाद मेरे को ऐसा लगा कि अब लोगों की सेवा बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहिए और सभी लोगों की सेवा करना चाहिए। तो उस समय मैंने TRP TV Shri Ravi Parikh ji से संपर्क किया। उन्होंने मेरे को mediclaim के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से बताया कि आप इस फील्ड में इस जितना मेहनत करोगे उतने लोगों की सेवा होगी और उतना ही आपको आत्मशांति मिलेगी। तो मैंने लोगों को इस mediclaim यानी जो बीमारी में पैसा देने वाली वो पॉलिसी है mediclaim, तो उस पॉलिसी उस क्षेत्र में काम करना शुरू किया। तो लोगों को बीमारी के बारे में या mediclaim के बारे में बिल्कुल अवेयरनेस नहीं थी, यानी उसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी कि अगर कोई आदमी बीमार हो गया तो या तो अपनी एफडीआर तुड़ाए या अपने गहने बेचे या कोई ज़मीन जायदाद बेचे तो ही अब उस आदमी का इलाज हो सकता है। और इलाज कराना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि वो फैमिली आदमी है। तो वो अगर एक बार की इतनी तकलीफ़ आ गई कि उसके अंदर पाँच सात दस लाख रुपया खर्चा हो गया तो वो आदमी ब्याज में ही बढ़ता रहेगा और उसको ब्याज में ही वो ज़िंदगी भर गुजारना पड़ेगा। तो मैंने, मैं उन लोगों को यह समझाने में कामयाब हो रहा हूँ कि आपको ऐसा ये सब काम नहीं करके mediclaim की पॉलिसी जो आपको एक पैसा भी नहीं भरना पड़े, mediclaim की पॉलिसी लेनी चाहिए और बहुत ही ज़रूरी है। और आज के इस कोरोना टाइम में तो इतनी ज़रूरी होगी, जैसे आपको दो टाइम खाना खाना ज़रूरी है, उसी हिसाब से mediclaim पॉलिसी भी बहुत ही ज़रूरी है। तो इस हिसाब से लोगों को, जैसे कुछ लोग थोड़ा बहुत अवेयरनेस रखते थे जिन्होंने कभी कोई छोटा लाख दो लाख का mediclaim लिया होगा, लेकिन अगर कोई आदमी हार्ट अटैक आ गया या ब्रेन हेमरेज हो गया या कोई लीवर डैमेज हो गई या कुछ और भी तकलीफ आ गई, तो एक बार हॉस्पिटल एडमिट होते ही पाँच से सात दस लाख रुपए लगना एकदम तय है कि एडमिट हो गया और एक ये बीमारी है तो ये इतना खर्चा लगेगा, तो वो आदमी कहाँ से लाएगा। तो इसलिए यदि mediclaim पॉलिसी ली हुई होगी तो उसको एक पैसा का भी खर्चा नहीं होगा और उस पॉलिसी से वो परिवार बच जाएगा। तो इस हिसाब से जैसे मैंने छोटे बचपन यानी तीन महीने के बच्चे से लेकर के तीन महीने के बच्चे से लेकर के और साठ पैंसठ साल की आयु तक के लोगों को तो बहुत अच्छी तरह से इजी वे में mediclaim दिया है। और जो लोग बाग अभी भी अवेयरनेस नहीं की, पैंसठ पार कर गए, उन लोगों को भी मैंने सीनियर सिटीजन का mediclaim दिया है कि उनको भी क्लेम मिल सके, उनके पास से भी पैसा मतलब खर्चा नहीं होए, इस हिसाब से मैंने उनको भी कवर किया है। और इस क्षेत्र में मैं लोगों की सेवा करके और इतना खुश हूँ, इतना खुश हूँ कि मैं हर कोई की सेवा कर सकता हूँ। और इससे मेरे को मतलब रात को नींद इतनी अच्छी आती है कि आज के दिन मेरे को एक टेबलेट भी लेने की ज़रूरत नहीं है। उनकी सबकी दुआओं से मेरा स्वास्थ्य बिल्कुल अच्छा है और मैं फिर से Shri Ravi Parikh T R T R P T V का धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरे को ये सेवा में मौका दिया और मेरा यानी हर टाइम सहयोग करने के लिए तत्पर रहते हैं। कभी भी मैं उनको बोलूँ कि मेरा ये काम है तो वो मेरे को तीन सौ पैंसठ दिन, चौबीस घंटा, सातों दिन काम के लिए तैयार रहते हैं और उसी हिसाब से मेरी सहायता करते हैं और मैं लोगों की सहायता उनके ज़रिए से करता हूँ। जय राम जी की धन्यवाद। मेरा यह वीडियो देखने के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। जय राम जी।